गर में अगर false selling करवाने जा रहे हो, तो ये वीडियो देख लो, आज की वीडियो में आपको पता चल जाएगा कि आपके लिए best false selling कौन सी है, कितना खर्चा पड़ेगा, नया trend कौन सा है false selling का, सस्ती कौन सी है, best material क्या है, rate क्या है, हर चीज इस वीडियो में पता चल जाएग पहले ये वीडियो देख लो, तीन option आपके पास होते हैं false selling के, सबसे पहले है P.O.P की false selling, फिर है अमारी PVC की false selling, फिर है अमारी gypsum board की false selling, और फिर है profile light, चार होगे, तीनी चार option अभी होगे हैं 2024 में, तो सब के बारे में एक एक करके बता देता हूँ, उसके बाद आप P.O.P false selling क्या होगी, देखो कुछ इस तरीके से false selling आपकी होती है, इसमें क्या किया जाता है, पहले channel, framing की जाती है, channel लगाये जाते हैं, और उसके ओपर P.O.P के bag आते हैं, उनको गोला जाता है, और P.O.P से design बना दिये जाता है, जी ऐसा भी design आप बनवाना चाहो, वैसा design बन जाएगा, P.O.P false selling का ये फाइदा है, सबसे अची चीज ये है, लेकिन यहाँ आपको बेफकू बुना सकता है, जो लगाने वाला है, तो उसमें जो channel यूज करने आपको, channel हमेशा अच्छी company के होने चाहिए, GP rock के ले लो, जो भी ये सामने, जो company के नाम देख रहे हो, इन मेंसे company के अगर channel लगाती हो, तो अच्छी बात है, नहीं तो होता क्या, वो rate आपसे कम कर लेंगे, थोड़ी गटिया quality के channel यूज कर लेंगे, थोड़े time बात क्या होगा, वो channel सढने लग पड़ती है, क्रोजन लग जाती है अंदर, जब वो channel सढगे, उसमें जाली लग पड़ेंगे, तो हमेशा आपको क्या करना है, जब भी P.O.P की false link करवानी है, channel की quality देख लेना, इस पर वीडियो बना चुका हूँ, वो playlist अलग से है, false link की वहाँ देख लेना सब जाके, और साथ ही साथ, आपको यह जो खर्चा पड़ जाता है, यह P.O.P की false link करवाने में तो rate start होता है 110 से 130 रुपिया पर scare fit, मतलब उसमें आपको material भी मिल गया, lever भी मिल गई, आपके area में 90 रुपे भी हो सकता है, 100 रुपे भी हो सकता है, लेकिन अगर अच्छी material, अच्छी quality का material लेने जाओगे, तो 110 से 130 रुपिया खर्चा अच्छे से बैठ जाता है, जो आप rate में बोल रहा हूं, जैसे शत है आपका 10 रुपे 10 का, ठीक है, तो 10 रुपे 10 हो गया, 100 स्केर फीट, 100 स्केर फीट इन्टू 110 करेंगे, तो कुछ 10,000 से 11,000 रुपिया खर्चा आजाएगा, आपके छत को false selling करने में, तो इस हिसाब से rate आता है, अभी इसमें मैं बताता हूं कभी भी क्या करना, complicated design मत बलाओ, आजकल simple design trend में है, luxury look भी देते हैं, जैसे complicated design देख रहे हो, यहाँ yellow color किया, यहाँ यह light है, यह puzzle सा design जो होती है, यह अच्छे नहीं लगते हैं, आपको simple सा cope करना चारू तो बीच में lights लगवा दो, बहुत सुंदर दिखते हैं, और इसमें आज आजकल आप नया trend ला सकते हो, कैसे, जैसे P.O.P की false link आप करवा रहे हो, बीच में आप यह ऐसी golden पटी देदो, मतलब false link आगे, बीच में golden पटी देदो, lights देदो, तो वो भी trend में है, बहुत सुंदर दिखते हैं, नहीं तो आप क्या कर सकते हो, P.O.P false link के साथ, जो MD MDF की जाली आती है, वो लगवा लो, MDF की जाली को brown color कर लो, यह जो भी color करने, वो भी बहुत सुंदर दिखते हैं, फिर आजकल trending है, simple सी false link करवा लो, P.O.P की, उसके बीच में profile lights लगवा ओ, profile lights, जैसा भी design आपको बनाना है, वो बना लो, ऐसा कुछ, वो भी बहुत सुंद सेम, चैनल की framing बनती है, इसमें भी चैनल की quality देख लेना, इसमें इतनी ज़्यादा जरूरत नहीं बढ़ती है, चैनल की quality की, जितनी P.O.P में बढ़ती है, तो चैनल की quality थोड़ी बहुत देख लेना, स्क्रियू की, और चैनल की framing बनाके PVC panels आते हैं, PVC panels आप इस पे लगव जितनी P.O.P की fall ceiling लगती है, तो आप इसको भी कुरवा सकते हो, क्यूंकि इसमें budget हमें अच्छा मिल जाते हैं, यह 60 रुपे से 75 रुपे पर square feet में आपको पूरे छत पे मिल जाएगी, मतलब अगर आपका 10-10 का छत है, 100 square feet, तो 65 तो कुछ 6,000 से 7,000 रुपया खर्चा आज तो मेरे खाल में इतनी अच्छी है नहीं लगती है, अगर आपको ऐसी जगह पर करवानी है, जहां रेंट पर देनी है, जहां इतना ज़्यादा आपको खर्चे में नहीं जाना है, तो PVC की fall ceiling आप करवा सकते हो, जब आपको इसको करवाना है, अगर इसको अच्छे में होती है, कोब में, वो लगवाईए, तो सुन्दत देखेगा, जहां बेज कलर में, जहां डाक कलर कभी उपर न जाना, और जिस PVC पैनल में पैटन्स हो, वो PVC पैनल कभी भी मत करवाओ, वो इतने ज़्यादा अच्छे नहीं दिखते हैं, तो यह आपको आइडिया लगया, अगला Option आपके पास आजाता है, जिपसम की falseeling, तो जिपसम की falseeling बहुत सालों से चल दी आ रही है, पीओपी से पहले जिपसम की falseeling करवाई जाती थी, इसमें होता क्या है, सेम आपकी framing बथी है पूरे छत में, और जिपसम board आते हैं, दो वो जिपसम के board की cutting की जाती है, उन से सो रुपया पर स्केर फीट आपको बढ़ती है इसमें भी लिमिटेड डिजाइन आप बना सकते हो देखने में सुंदर लगती है खर्चा थोड़ा कम है तो जो भी इसमें चैनल की क्वालिटी और स्क्रीव की क्वालिटी बहुत मैटर करती है क्योंकि जो जिप्सम के यह होते हैं यह काफी हैवी होते हैं अगर चैनल और स्क्रीव अच्छे नहीं हुआ तो थोड़े टाइम बाद वो गिरने के लग पड़ते हैं और क्रैक आने लग पड़ती है आपके जिप्सम बोर्ड में जाली भी अच्छी क्वालिटी क्योंनी चाहिए तो यह इसमें क्वा Wall Silling में तो यह हमेशा द्यान रखना, POP की Wall Silling और जिप्सम की Wall Silling पाणी से खराब हो जाती है लेकिन PVC की Wall Silling जो है वो पानी से खराब नहीं हो गी वो विजली से gives था एगर शोट सर्कीट हुआ पूरे छट में आग लग जाती है यह दिक्कत PVC की Wall Silling में आ गी और इस समय प्लास्टर की है, बहुत दस से बारह में सिलिंग में प्लास्टर चड़ाया आपने, तो उसमें ग्रूब कटिंग करो, ग्रूब कटिंग जैसे आपको design बनाना है, वैसा ग्रूब कटिंग करो, और ये profile lights आती है, पीछे से पूरा इसका profile होती है, बीच में LED strip इसके आती है, तो इसको fix कर दिया जाता है, पूरा आपका जो electrician है, वो आपको करके दे देगा, और बाकी छट पे आप पुट्टी करवालो, जो भी, वाइट करवालो, और ये profile light लगवाओ, जो भी design मनाना है, बहुत सुन्दर दिखता है, बले आप इसको direct plaster में profile light लगवाओ, बले आप POP के false selling करवाके लगवाओ, बले gypsum में लगवाओ, तो ये बहुत सुन्दर दिखता है, आपको ये खर्चा पड़ जाता है, 105 से 120 रुपया रंडिंग फीट के इसाब से, मतलब जितना लंबा design आप बताओगे, एक रंडिंग फीट का खर्चा आपका लगालो, कितना आग अगर 10 RFT आपकी होती है, तो 3000 रुपया खर्चा आए जाएगा, तो इसे साब से खर्चा आप calculate कर सकती हो, और ये trending look है, अच्छा look है, बहुत सुन्दर दिखती है, ना खराब होने के chances है, ना कुछ है, तो ये option भी आप false selling की light में रख सकती हो, बाकी false selling wooden की भी करवा लो, औ और भी काफी option आजाते हैं, लेकिन जो ये चार है, ये समय ट्रेंडिंग में है, इनके rate भी अच्छे हैं, और आप अराम से अपने area में करवा सकते हो, हमेशा दियाद रखना, जब भी material लेना है, जो भी आपको ठेकेदार चूज करना है, उसका पुराना काम देखना, उसक करवाना और rate करते time, सब चीजे बात clear कर लेना, इसमें मैं काफी वीडियोज बना चुका हूँ कि क्या-क्या ठेकेदार आपको बेफकूर बनाते हैं, क्या-क्या समान आपको लगाना है, उसकी आप हमारे अलग से playlist हैं, 3000 प्लस वीडियोज हैं चैनल पर वो देखो जाके, और किसी को भी interior के related कोई भी consultation लेनी है, जाहां house construction के related, description में detail है, आप whatsapp कर सकते हो, पूरी help कर देंगे, thank you guys.